नमस्कार किसान भाइयों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel kheti with Maniram पर। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं रेडियल व nylon tyre में क्या अंतर होता है, कौन सा tyre किस काम के लिए अच्छा रहता है। ये दोनों tyre अलग-अलग उद्देश्य से बने हुए हैं। यदि हम nylon tyre व radial tyre का सही इस्तेमाल नहीं करते हैं तो हमें फायदे के बजाय नुकसान होता है। तो दोस्तों, यही जानने वाले हैं इस वीडियो में, इसलिए वीडियो के अंत तक आप हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों, nylon tyre को bias tyre के नाम से भी जाना जाता है। अब दोस्तों हम बात करें कि इन दोनों में अंतर क्या होता है, तो nylon tyre नायलॉन के धागों से बने होते हैं तथा nylon tyre साइड व सतह से समान मोटाई में बने होते हैं, जिसके कारण ये tyre गोल व कठोर दिखाई देते हैं। वहीं radial tyre स्टील की तार के बने होते हैं, जो सतह से अधिक मोटे व साइड से पतले होते हैं, जिसके कारण ये tyre लचीले होते हैं। nylon tyre की साइड वाल मोटी होने के कारण ये कठोर होते हैं और ग्रिप कम बना पाते हैं। वहीं radial tyre की साइड वाल लचीली होने के कारण ग्रिप अच्छी बनाते हैं तथा स्टील बेल्ट के बने होने के कारण पंचर भी कम होते हैं तथा इन्हें ट्यूबलेस tyre के रूप में भी उपयोग किया जा सकता है। अब हम बात करें कि कौन सा tyre किस काम के लिए अच्छा होता है, तो radial tyre खेत के कामों के लिए अच्छा होता है, क्योंकि ये ग्रिप अच्छी बनाते हैं, जिसके कारण tyre स्लिप कम करता है तथा तेल की खपत है वो कम आती है। वहीं nylon tyre या फिर bias tyre वजन खींचने या ट्रॉली के कामों के लिए अच्छे होते हैं, क्योंकि इनकी साइड वाल मोटी होती है, जिसके कारण ये अधिक वजन उठा सकते हैं और पहाड़ों पर खेती व ढुलाई के लिए भी nylon tyre अच्छे माने जाते हैं। अब यदि हम बात करें tyre के मूल्य व उम्र के बारे में, तो radial tyre है वो nylon tyre की तुलना में महंगे होते हैं, परंतु nylon tyre की तुलना में दो से तीन गुना अधिक भी चलते हैं। यदि किसान भाइयों आपके tractor के कुल काम का पचास परसेंट काम है वो ट्रॉली से होता है या फिर वजन खींचने का काम है, तो आप नायलॉन या फिर bias tyre ही लीजिए, यही आपके लिए अच्छा विकल्प रहेगा। यदि आप सत्तर परसेंट खेती यानी जुताई का कार्य करते हैं तो आपके लिए radial tyre अच्छा विकल्प रहेगा। तो दोस्तों ये अंतर था रेडियल व nylon tyre में। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।